मेरे प्यारे भाईयों बेहनों हमारे लिए जनता जनादन ही इश्वर का रूप है 130 करोर बेश्वासी यही हमारे परमात्मा है उनकी पतिष्ठा उनका पराकराम उनकी सेवा के लिए हम जीजान से जुटे है हम राम किर्ष्ण परमोज की सीथ को जीवन ने उतारने वाले राम किर्ष्ण परमोज देव ने कहा था जीव मैं ही शीव को देखो हम जीव मैं ही शीव को देख करके 130 करोड देव तारूप देश्वासीों की सेवा करने में लगे हुए हम सब को मिलकर गुर्देव रभिन राठ्थाकूर नेताजी सुभात तंद्रभोस स्वामी विवेकानिन जैसे महान व्यक्तित्वा के सपनों को उन सपनों को साकार करते हुए सोनार बंगला का फिर से निर्मार करना है वो सोनार बंगला जहां बंगाल के स्वलनिम गौरों का समावेश होगा और आत्मन निर्वर का सामर्त होगा वो सोनार बंगला जहां हर गरी मद्जूर आदिवासी किसान भाई बंदू एक सम्मानिक जीवन जीए वो सोनार बंगला जहां की मा, भैन, बेटी, सब सुरक्षी और भाई मुक्त रहे वो सोनार बंगला जहां के गुआओं के पास सिच्छा और रोजगार के बरपुर अवसर हो वो सोनार बंगला जहां उत्योगों की कोई कमी न हो वो सोनार बंगला जहां तोला बाजी, कटमनी, सिंडी के, जैसे प्रस्टाचार के लिए कोई जगह न हो वो सोनार बांगला जहां गुंडे, अपरादी, उग्रवादियों की जगह जेल में हो, सडकों पिर न हो वो सोनार बांगला जहां सब के पास एक आवास हो हर घर सब जाल पहुंचे, आईश्मान भारत का साथ रहे आज पूरा बंगाल हमारी भारती जंता पाट के साथ मिलकर इसी सोनार बांगला के पुननिर्मार के लिए संकल पबद है मैं देख रहा हूँ, बंगाल की ये धरती सोनार बंगला का अब और इंतजार नहीं कर सकती इसलिए अब ये तै हो गया है दो मैं दिदी जाचे दो मैं दिदी जाचे आशोल परिपर्तन आचे इस बार भॉय नहीं सिर्फ जॉय पस्चिम बंगलार मानुशेर जॉय इस बार जोर से चाप कमल चाप इस बार जोर से चाप कमल चाप आपका एक एक वोट डबल इंजिन की ताकत बनेगा कमल चाप पर पड़ा हर वोट आशोल परिपरतन लाएगा सोनार बंगला का अंदर मान करेगा बंगाल के एक एक व्यक्ति को याद रखना है यह समय अपनी मात्रू की भूमी के लिए कुछ कर गुजरने का समय है यह हमारे बंगाल को कूशासन से मुक्त करने का समय है यह दमनकारी अत्याचारी सासन से बंगाल को मुक्त करने का समय है यह अपने आदर्सों और विचारों के लिए पूरी ताकत लगा देने का समय है आपके पास सुना और आफसर है आपने राश्टर निर्माण में योगदान देने का हम बस मंजिल तक पहुंच गए हैं मंजिल तक पहुंच गए हैं अश्वल परिबर्तन के संगत पर था हम यहां से अपने गाउं अपने घर जाएंगे और गर गर ये संदेश पहुंचाएंगे एक एक परिवार तक पहुंचाएंगे